You are watching Poonch Live.
आदाब नाज़रीन, मैं हूं सुहेल डार और आप देख रहे हैं poonch live। आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो अ, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी मेरा फ़र्ज़ है मैं उनका तारुफ़ कराता चलूँ। waqar Poswal, जिनको आप अ, बखूबी जानते हैं और जिनकी कॉमेडी आप हर टाइम देखते हैं और जो एक प्रैंक भी यहाँ पे करते हैं, तो अ, waqar Poswal जी, आपका स्वागत है।
जी, बहुत शुक्रिया जनाब आपका।
अ, सर।
poonch live का बड़ा शुक्रिया कि आपने हमें मौका दिया है यहाँ पे आने का।
जी सर, आपने आ, आपका शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। आ, सर, आपसे जानना चाहेंगे, आपको लोग काफ़ी, आपकी फ़ैन फॉलोइंग है, आपको काफ़ी लोग अ, पसंद करते हैं, आपके जो शोज़ जैसे भी आते हैं वो आप अ, मतलब उसमें लाखों में आपके जो व्यूज़ जाते हैं, तो अ, आपको लोग जैसे कॉमेडियन के अ, बतौर जानते हैं, तो आपकी थोड़ी और ज़िंदगी के बारे में हम जानना चाहेंगे, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, थोड़ा आप अपने बारे में बताएं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। जी। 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 अ, मसला यूँ है <laughs> मैं तो बेसिकली मेंढर से हूँ, काफ़ी लोग जानते हैं डिस्ट्रिक्ट पुंछ के इस चीज़ के बारे में।
जी।
मेरी बैकग्राउंड के बारे में मैक्सिमम पुंछ के लोग जानते हैं। अ, नक्का मजाड़ी मेरा गांव है। अ, बहरहाल रहा सवाल कॉमेडी का, तो उसमें यह है कि हम स्क्रिप्ट पे काम करते हैं। एक्टिंग का जो है एक शुरू से शौक़ था और ज़ाती ज़िंदगी में ऐसे नहीं है <laughs> जिस तरह के पर्दे में अ, पर्दे पे दिखते हैं, अ, बड़े सीरियस हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये कह सकते हैं कि जब कैमरे के सामने इंसान होता है, मैं अपने प्रोफेशन को बड़ी संजीदगी से करने की कोशिश करता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जब अपने एक्ट को परफॉर्म कर रहा होता हूँ तब मैं अपने रोल में पूरी तरह जाने की कोशिश करता हूँ। वो रोल किसी भी हद का हो, चाहे भिखारी का हो या जज का हो, मुझे अगर किसी भी स्क्रिप्ट पे काम करना हो तो मैं खूब खूब ऐसा लगने की कोशिश करता हूँ। तो उससे ये है कि लोगों को मज़ा आता है। और सबसे बड़ी बात है कि मैं गोजरी में कंटेंट जो है क्रिएट करता हूँ और गोजरी हमारे जो यहाँ के हित्ता पीर पंजाल के लोग हैं, गोजरी और पहाड़ी लोग जो हैं, ये दोनों लैंग्वेज को हम भी समझते हैं, वो भी समझते हैं। गुजर पहाड़ी ये दोनों जो ज़बानें हैं, इनको दोनों तरफ के लोग समझते हैं। और उसके बाद हमारा जो हिस्सा कश्मीर का पाकिस्तान में है, वहाँ पे चालीस लाख के करीब जो आबादी है वो गुजर और पहाड़ियों की है, वहाँ पे समझा जाता है, वहाँ पे वीडियोस हमारी बड़ी अच्छी वायरल होती हैं। और ये एक हमारी रीजनल लैंग्वेज थी और इसकी वजह से ही फेम मिला। हकीकत यह है कि अगर यही काम मैं हिंदी या उर्दू में करता, या मैंने ट्राई भी किया एक दो दफ़ा, वो वाली ग्रिप या वो वाली चीज़ नहीं मिली मुझे जो मेरी मादरी ज़ुबान में मुझे मिली। मुझे देखने का या शौक़ जो लोगों को है वो इसलिए है क्योंकि मैं गोजरी में कंटेंट क्रिएट करता हूँ। तो गोजरी मेरी मदर टंग है और ऑब्वियसली एक इंसान बचपन से एक्टिंग का ख्वाब देख रहा हो और वो एक्टिंग अपनी ही ज़बान में करने लगे तो वो ज़्यादा शानदार होती है। जैसे नवाजुद्दीन सिद्दीकी है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी हॉलीवुड में काम करेगा तो फेल हो जाएगा, लेकिन उसको यूपी की कंटेंट पे अगर फिल्म बनानी है तो वो सुपर हिट जाती है। जिस तरह लालू प्रसाद यादव है, अगर वो बिहार की वो लैंग्वेज नहीं बोलेगा तो लालू लालू नहीं रहेगा। इसी तरह वकार अगर गोजरी में कंटेंट क्रिएट नहीं करेगा तो वो वकार नहीं रहेगा। ये हकीकत है। ये हुस्न शबाब इस वजह से है कि मैंने लोकल लैंग्वेज को पकड़ा, लोगों की लोकल जो छोटी मोटी घरेलू बातें होती हैं उनको पकड़ा, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी की वजह से चैनल भी रन हुआ। आप भी मुझे जानते हैं। ये सारा जो कारनामा है, एक चीज़ मैं इसमें इंक्लूड करना चाहता हूँ कि शायद मैंने औकात से बढ़ के नहीं कुछ देखा तो इसलिए मशहूर हो गया।
<laughs> जी जी।
मैं सोचता अगर मुझे वहम गुमान हो जाता कि नहीं जी मैं एक्टर हूँ, मैं बॉलीवुड में जाऊँगा, दिल्ली में जाऊँगा, फ़लाँ थिएटर में जाऊँ, फ़लाँ में जाऊँगा, मुझे ये लगा मैं एक्टर हूँ यार, चलो गोजरी में काम करते हैं, that's it. तो इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा चैनल है इतना अच्छा चलता है और लोगों की मोहब्बत है ये।
तो आप तो आपने कब से ये जो स्टार्ट किया अपना इस चैनल का और इससे पहले आप क्या करते थे?
जी। इससे पहले मैं सर, मैं बेसिकली इंजीनियर हूँ माशाअल्लाह, और मैंने एज ए इंजीनियर जॉब की है। सऊदी अरब की एक अच्छी कंपनी थी, हैफ कंपनी, जो कि आबा स्टेट में उनका जो मेन हेड ऑफिस है और जज़ान में मेरा ख़ुद का ऑफिस हुआ करता था, तकरीबन ढाई सौ किलोमीटर दूर। तो और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा एस्टेब्लिश था मैं सऊदी अरब में। खुदा करे वहाँ पे अच्छी सैलरी थी, पैसे भी अच्छे कमाए <laughs> वहाँ से। तो उसके बाद ये था कि घर थोड़ी सी प्रॉब्लम ये थी कि पेरेंट्स वगैरह मेरे बीमार रहते थे, वो दोनों ही गुजर गए, माँ भी बाप।
परेशान।
तो वापस आए तो यहाँ पे जब बैठे बैठे तंग आ गए तो सोचा हम चलो अपने यूट्यूब की तरफ रुख करते हैं।
तो ये चैनल आपने कब क्रिएट किया और बड़े जल्दी ही इसको फैम मिला, काफ़ी लोग इसको
जी। मैंने 2017 में जब मेरे वालिद साहब अल्हम्दुलिल्लाह हयात थे तब मैंने शुरू किया था और उनकी इजाज़त के साथ ही शुरू किया गया था, क्योंकि बचपन से जब भी मैंने ज़िद की एक्टिंग के लिए तो उन्होंने हमेशा कंटिन्यूसली मुझे मना किया था। जब मैंने शादी कर ली, शादी के बाद मैंने कहा जनाब आप इजाज़त दे दें, तब मेरा एक बच्चा पैदा हो गया था सुल्तान, और उन्होंने कहा कि ठीक है अब आप करो। मैंने दो चार वीडियोस बनाई तो अचानक मेरी वालदा की डेथ होगी, फिर वालिद साहब की डेथ होगी, फिर तीन साल मुझे चैनल बंद करना पड़ा। वो स्टेबिलिटी नहीं रही माइंड में। वो आदमी, ये जो हमारा काम है इसमें जनाब रिलैक्सेशन चाहिए। आप सीधी सी बात है, शुगल लगाने के लिए बंदे को शुगली माहौल चाहिए। बंदा किसी ऐसे ऐसे माहौल में रहे जो खुशनुमा हो, वहाँ आदमी लिख सकता है, स्क्रिप्ट को तैयार कर सकता है। तो वैसा माइंड नहीं रहा था। तीन साल के बाद जब चीज़ें फेड होने लगी तो सोचा फिर से दोबारा से ट्राई करते हैं। तो रिसेंटली जो पिछला असू गया जनाब, इसमें हमने पहली वीडियो डाली शीदा वाली, <laughs> शीदा लम्बी लम्बी क्लास, वो पहले ही वायरल हुई।
जी। तो काफ़ी मशहूर हुआ।
अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने बड़ी मोहब्बत दी। फिर एक रील थी इंस्टा पे, वो बड़ी मशहूर हुई। फिर मुझे लगा कि मुझे I think इस पर थोड़ा सा प्रोफेशनली काम करना चाहिए। मैंने
तो इसमें आप अकेले ही काम कर रहे हैं, कोई आपके साथ कोई टीम है इसमें टीम?
मैं लेता हूँ सर, टीम में बंदे लेता हूँ, कई बार कैमरा मैन को हायर करता हूँ मैं, कई बार को एक्टर्स को हायर करता हूँ। मुझे लगता है कि आज मेरा स्क्रिप्ट के हिसाब से जहाँ मुझे मैक्सिमम मैंने काम अकेले किया है, लेकिन मुश्किल भी होता है अकेले। अगर मेरे साथ को एक्टर हो, मैं मैं भी चाहता हूँ अच्छे लोग हों, टेक्निकल अच्छी टीम हो मेरे साथ।
उनको भी मौका मिले।
ये मेरा ख़ुद का भी ख्वाब है, लेकिन बदकिस्मती से मुझे कई बार ऐसी चीज़ें मिल नहीं सकती। मैंने बड़े लोगों को ऑडिशन लिए हैं यहाँ पे, मेरे पास लोग आते हैं, मुझे एक एक्टर जिस जैसा मुझे चाहिए वैसा नहीं मिल पाता। फिर जब तंग आ जाता हूँ मैं तो मैं ख़ुद ही पूरा परफॉर्म कर जाता हूँ। ना मुझे शौक़ है ख़ुद परफॉर्म करने का, मैं आज भी ये चाहता हूँ कि मेरे पास कोई अच्छा एक्टर हो अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं उसको हमेशा अपनी वीडियो में लॉन्च करूँ। हमने बड़ी बार कोशिश की है, ये कुछ लोग आए थोड़ा बहुत किया उन्होंने, फिर नहीं जब कर सकते तो क्या करें।
तो पोसवाल साहब से जानना चाहेंगे, अगर कोई लोग आपसे जुड़ना चाहें, आपके साथ जो एक्टिंग में शौक़ रखना चाहते हैं, आपके साथ आना चाहते हैं, तो वो आ सकते हैं, जुड़ सकते हैं किसी तरह?
हाँ, एक्टिंग के लिहाज से मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा फेसबुक का जो पेज है waqar Poswal show के नाम से, उस पर तकरीबन साठ हज़ार प्लस फॉलोअर्स हैं। ऐसे फेक पेज बहुत सारे हैं, लेकिन इसलिए मैं फॉलोअर्स का बता रहा हूँ ताकि वो उनको लगे कि ये ओरिजिनल पेज है। उसमें मुझे मैसेज करें, अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ें वहाँ पे, हम राब्ता करेंगे, आपसे मिलने की कोशिश करेंगे, आपको बुलाएंगे और ऑडिशन को देता है, हमें लगता है कि ये हमारी टीम के साथ वर्क कर सकता है, तो इंशाअल्लाह हम उसको ज़रूर वीडियो में लेंगे।
तो वकार साहब, काफ़ी जैसे आपने प्रैंक किए हैं,
लेकिन उसमें है एक कि हमारा जो कंटेंट गोजरी होता है वो गोजरी अच्छी बोलता हो, चाहे वो पहाड़ी हो गुजर हो, लेकिन कंडीशन है कि गोजरी उसकी फ्लुएंट होनी चाहिए।
ये कंडीशन है। तो वकार साहब, जैसे कि आपने कई बार प्रैंक किए हैं, तो उसमें आपको काफ़ी मारने के लिए भी लोग आए, मार भी आपको पड़ी, तो उसको किस तरह से देखते हो?
मसला ये है कि प्रैंक का दूसरा नाम है शरारत। आप किसी से कोई शरारत करते हो, फॉर एग्ज़ाम्पल आप अपने प्रोफेशन के हिसाब से कर रहे हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने किसी को समझाया हो और वो समझा ना हो। हमारी फ़ाइट हुई for the time being, video तीन मिनट की है या चार मिनट की है, लेकिन उसके बाद हमने उनको पूरा समझाया है, उनको बताया है, रिलैक्स तरीके से उन्हें अपनी पुरानी वीडियोस दिखाई हैं, फिर उनका एक इजाज़त ली है तो हमने वीडियोस को अपलोड किया है।
फिर अपलोड किए।
ऐसा मेरे साथ कभी नहीं हुआ कि मैंने किसी से इजाज़त ना ली हो या किसी के मतलब इजाज़त के बगैर ज़बरदस्ती उसके काम को या उसके कंटेंट को चढ़ा दिया हो, ऐसा कुछ नहीं है। होता है ये नोक जोक जब तक प्रैंक में नहीं होता, प्रैंक कैसे बनेगा? लोगों को ऐसे भी कई बार लगता है कि वकार पे अटैक हो रहा है, ये है वो, क्योंकि लोगों का इमोशनली अटैचमेंट है मेरे से बहुत ज़्यादा, अपनी ख़ास तौर पर रजौरी पुंछ के लोगों का बहुत ज़्यादा, वो किसी माशरे का हो, किसी तबके का हो, किसी कौम या नस्ल से हो, तो मुझे ये पता है लोग मुझे दिल से चाहते हैं और लोगों को हर्ट होता है ये। लेकिन मैं ये <laughs> इंक्लूड करना चाहता हूँ कि ऐसा हो जाता है कई बार मेरे साथ, जब हम किसी के साथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शरारत कर रहे होते हैं तो वो धक्का शक्का मार देता है भाई, इसमें सीरियस होने वाली कोई इतनी बड़ी बात होती नहीं है। लेकिन हम इतना भी पीक पे नहीं लेके जाते कि बंदा हैवी हो जाए हम पे या बिल्कुल वो मार में कन्वर्ट हो जाए पूरी स्क्रिप्ट, ऐसा कुछ नहीं होता है।
तो वकार साहब, आपके जो फैंस हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे, अ, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
लोगों को लगता है ऐसा। मेरे फैंस जितने भी मुझे कहीं से भी किसी मुल्क से देख रहे हों, किसी रियासत से देख रहे हों, खित्ता पीर पंजाल से देख रहे हों, मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ, बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ, क्योंकि मैं आज भी ये कहता हूँ कि एक लाख अठतीस हज़ार मेरे सब्सक्राइबर हैं एक चैनल पे और दूसरे पे फोर्टी थ्री थाउजेंड।
ऐसा मुमकिन नहीं था भाई नक्का मजाड़ी के गांव में रह के मैं ये ख्वाब देखूं, मैंने इतना सोचा ही नहीं था। मैंने हकीकत है, ये लोगों की वजह से है और उन्हीं की दौलत है।
ये लोगों का प्यार है जो आप यहाँ तक पहुँचे।
हकीकत ये है कि आप सोच नहीं सकते हो। आप मान लो आप पढ़ाई में कमज़ोर हो या कुछ ऐसा है तो आप आईएएस का ख्वाब नहीं देख सकते। इसी तरह मेरे लिए भी ऐसा था, हम मेगा सिटी में नहीं है जी, हमारे पास वाईफाई नहीं है, हमारे पास फैसिलिटीज़ नहीं है। यार मैं कैसे सोच सकता था कि मैं एक लाख अठतीस हज़ार सब्सक्राइबर गेन कर लूँगा और व्यूवरशिप मेरी चार पाँच लाख हो जाएगी। ये बात मेरे वहम गुमान में नहीं थी। और ये लोगों ने जब इस चैनल को इतना प्यार दिया तो मुझे फिर लगा, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का ये भी बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि मुझे ये वाला फेम जो है ये बाईस से पच्चीस साल की उम्र में नहीं मिला। तब इंसान का दिमाग बचकाना होता है और वो फेम से भी एक अलग डायरेक्शन में चला जाता है। आज शादीशुदा हैं, दो बच्चे के बाप हैं, हमें फेम मिल भी जाए तो वो हमें संजीदगी से हैंडल करना आता है। और खुदा ने शायद इसी राज को बचा के रखा हुआ था मेरे लिए, ये वक्त बचा के रखा था कि मेरा एक एज हो, वहाँ पे मैं अपनी सिंसियरिटी का मुजाहरा कर सकूँ। आज ऐसे अगर इतना फेम है रजौरी पुंछ के अंदर, हम अमिताभ बच्चन तो नहीं हैं, पर रजौरी पुंछ के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है फेम हमारा। तो उस उस लिहाज से जी
तो क्या सर आपके जो कंटेंट है ये कंटिन्यूसली आपके जो व्यूअर्स हैं उनको मिलते रहेंगे?
कौन मतलब
आपके जो वीडियोस मतलब लगातार आती रहेंगी इसी
हाँ, हफ्ते में दो वीडियो हम देते हैं ना प्रैंक्स की, आ, उस पर इंशाल्लाह वीडियोस आती रहेंगी। एक हमारा गोजरी सीरियल चलता है, हूँ तो मेरी कोई उसकी किस्त आती हैं वहाँ पे और प्रैंक कॉल आती हैं। और मैक्सिमम हम कोशिश करते हैं कि हम वीडियोज़ ही डालें, प्रैंक वीडियोज़ डालें। दूसरा जो चैनल है उसका हमने पहले waqar Poswal व्लॉग के नाम से चल रहा था, व्लॉग्स के नाम से, उसको चेंज किया हमने डब्ल्यू टी वी के नाम से, क्योंकि व्लॉग्स जो है मुझे मुझे जहाँ तक लगता है कि रोज़ रोज़ कौन बनाएगा, कौन ये फालतू की बातें करेगा, इससे अच्छा हम पॉडकास्ट करें, उस पर अच्छे अच्छे लोगों को लेके आएँ और उनके साथ ज़बरदस्त सा एक मतलब स्टेज शो जैसा हो, जिस तरह कपिल शर्मा शो में होता है। हमारे यहाँ धीरे धीरे कोशिश है, उसको करेंगे इंशाअल्लाह, सही करेंगे। अल्लाह ने।
बहुत बहुत शुक्रिया वकार जी हमसे बात करने के लिए, हमें टाइम देने के लिए। तो ये थे waqar Poswal जिनको आपने पूरी डिटेल में सुना। उम्मीद है आपको हमारा ये इंटरव्यू इनके साथ जो है वो अच्छा लगा होगा। तो आप देखते रहें poonch live.